दोस्तो अक्सर आपने दुनिया में कई अजीबो गरीब रेस्टोरेंट के बारे में सुनाओगा कई पानी के अंदर रेस्टोरेंट बने हुए है तो कई रेस्टोरेंट हवा में बने हुए है जहाँ पर लोग डिनर करने जाते दोस्तो रेस्टोरंट में हम maximum time हम एक दूसरे से बाते करते हुए अपना time spend करते है लेकिन दोस्तो क्या होगा अगर आपको ऐसा बोला जाए कि आपको इस restaurant में एक दूसरे के साथ बात करने की इज़ाज़त नहीं है तो आपको कैसा लगेगा तो आईए आज मैं आपको एक ऐसे रेस्टोरेंट के बारे में बताने जा रहा हूँ जहाँ पर लोगों को बात करने के अनुमती नहीं है और आप यहाँ सिर्फ इशारों से खाने पीने के चीजों को आडर दे सकते हैं दोस्तो अब आप यह सोच रहे होंगे की आखिरी यह सब करने के पीचे कारण क्या है यह लोग ऐसा क्यो करते हैं तो इस बात का भी जवाब मैं आगे इस वीडियो में देने वाला हूँ तो बिल्कुल बने रही है मेरे साथ इस वीडियो में पूरे इंट तक और वीडियो को बिल्कुल भी स्कीप न करे नए भी बार चानल को सबस्क्राइब तो कर लो और बाजू में दिखे गंटी तबाकर All सेलेक कर लेना और हाँ वीडियो के निचे दिखे लाइक बटन को जरूर प्रेस कर लेना दोस्तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यह बहुती अलग किस्म का रेस्टोरेंट है जो कुछ समय पहले चीन के गौांग जू में खुला हुआ है इस रेस्टोरेंट की शुरुआत स्टार्बक्स ने की है और जैसे कि मैंने बताया कि यहाँ पर एक दूसरे से बात नहीं कर सकते इसलिए इस रेस्टोरेंट का नाम साइलेंट कैफे रख दिया है यह चीन का एक मातर ऐसा रेस्टोरेंट है जहाँ पर बिना बोले ही आपको खाने का ओर्डर दे सकते हैं इस रेस्टोरेंट की खास बात यह भी है कि ग्रहा की इस रेस्टोरेंट में बिना बोले ही ओर्डर देते हैं आपको जो भी मंगाना होता है अपने हाथ के इशारे से मेनू काट के नंबर को बता दे ओडर कुछ मिन्टों में आपके पास आ जाएगा दोस्तो अब आप सोच रहे होंगे कि क्या इशारों में सब बाते समझाना पॉसिबल है अगर समझो कोई कस्टमर अगर रेस्टोरेंट के करमाचारी को समझाने में नाकाम रह गया तो क्या होगा तो दोस्तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस रेस्टोरेंट में कुछ इस प्रकार की सुविदा दी गई है कि अगर कोई ग्रहक कर्मचारियों को समझा नहीं पा रहा है तो वह अपने बात को नोटपैट पर लिख कर दे सकता है इस रेस्टोरेंट की खास बात ये भी है कि यहाँ पर ग्रहक और कर्मचारि के बिच डिजिटल संचार की सुविदा दे गई है मतलब आप उनसे टेक्स मेसेज के जरिये भी बात कर सकते है और उनको अपने बात समझा सकते है और दोस्तो सिर्फ इतना ही नहीं इस रेस्टोरेंट के दीवारों पर सांकिति भाषा के चिन्न और सुचक यानि इंडिकेटर भी बनाय गए हुए ताकि ग्रहा को द्वारा बोली गई बातों को आसान इसे समझा जा सके दोस्तो अब आप ये सोच रहे होंगे कि आखिर ये सब करने के पीछे कारण क्या है ये लोग ऐसा क्यों करते है इस restaurant की ऐसी विवस्ता की गई है कि जिसे सुन सकने में असमर्थ लोगों को भविश्य में ज़्यादा से ज़्यादा नोकरी मिल सके मतलब जो लोग बाइरे होते हैं उन्हें भी कुछ employment मिल सके वो भी अपनी रोजी रोटी के लिए कमा सके और अपना परिवार पाल सके की बात बोल सकते हैं और वो यह है कि man you are doing great work दोस्तो वीडियो पसंद आयोगा दिसे like जरूर करें अगर आप हमारे चानल पर नए होगा ते चानल को सब्स्राइब जरूर कर ले दोस्तो वीडियो कैसे लगी इसके बारे में कमेंट करके हमें जरूर बताइए उस स्क्रीन पर जो वीडियो दिख रहे हैं उनको भी आप वाच कीजे तो मैं मिलता आपको ने स्टूडियो में कुछ इसे इंटरेशन डापिक साथ तब तक ले थें सुर वाचिंग गुडबाई एंड टेक क्यार